हेलो गाईज तो आज की वीडियो में आपको इन कुलिंग फैन का स्पीट को किस टैप से कंट्रोल करना है मैं आपको बतलाने वाला हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं 12V का DC फैन है तो इसके स्पीट को कंट्रोल करने के लिए आपको इसके वायरिंग को सबसे पहले देखना होगा तो यहाँ पर देख सकते हो blue और green color का wire speed control के लिए होता है और black और yellow color का wire 12 volt का होता है plus minus तो यहाँ पर diagram को आप देख सकते हो और speed control करने के लिए आपको इस type की 10K का potentiometer की जुरत पड़ेगी जो आपको electronic component के दुकान पर 10 उर्पे में मिल जाएगा और यहाँ पर इन दोनों wire को potentiometer के wire को हमें speed controller वाले wire से connect करना है और positive negative wire को भी connect कर देना है 12 volt से तो देख सकते हो काफी अच्छा से हमारा speed कम जादा हो रहा है potentiometer को कम जादा करने पर तो काफी असानी से हम इसके speed को कम जादा कर सकते हैं आपको कोई भी controller इसमें लगाने की जुरत नहीं है